प्रेम इत्रों स्वागत है आप सब का आपके अपने चैनल स्टेडि विद प्रदीप जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं उत्तर प्रदेश में नौकरी में संविदा नहीं आपके उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीम के सो प्रसाद मौरिया जी दौरा ये बयान दिया गया कि जो संविदा की बाते कही जा रहे हैं संविदा की बाते एक भ्रांतियां पहलाए जा रहे हैं जूट पहलाए जा रहा है उत्तर प्रदेश में कोई भी नौकरी संविदा पे नहीं होने जा रही है सारी नौकरी आपकी जैसे मिलती थी उसी प्रकार से सरकारी नौकरी दी ज हु युवाओं की लगातार मांग थी के बात हटाइज हमें संविदा नहीं चाहिए वहें जौब चाहिए और उस उसमांग का असर दिखता हुँए दिखाई पड़ रहा है उसमांग की पूर्टी होती दिखाई पड़ रही बड़ी जीत है और इस बड़ी जीत पे एक एक करके हम सब पे नजर रखें हैं एक एक करके हम सब के बारे में समझने वाले हैं तो उत्तर प्रदेश की बड़ी खबर के साथ मुपस्तित हैं यहाँ पे उत्तर प्रदेश में जल्द कई भरतियां होने वाली हैं सरकार का कहना है तीन मह महीने में कोई काम नहीं हुआ है लेकिन अगला छह महीना आपके लिए शोड़िम भविस्त के रूप दौर खोल रहा है आपके लिए एक उज्वल भविस्त का दौर खोल रहा है छह महीने के अंदर आपके प्रदेश में लगभग तीन लाग बैकेंसियां होने वाली हैं अग से तीन महीने में फाइनल करने की बात कही जा रहे तो एक एक करके हम सब पर जानते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं आप पूरी बात को देख करके जाए पूरा समझ करके जाए यह वक्त गवाई करें काम की बात हैं करेंगे फालतू बात ने करें बस दो मिनट हम आपका वक् वाली यो बंपर वैकंसी आएगी इस बार चुकि 18 और 19 की आरो यारो नहीं होई है इसलिए बंपर वैकंसी की उमीद है तो आपको बता दो को 20 में जो बंपर वैकंसी आएगी उसके लिए हम तयारी शुरू कराने जारे एक अक्टूबर से आपकी एक सिकिंड के लिए हम वाक्ति लिए तो क्लासेस आप सकते हैं इस नंबर पर यह डबल जीरॉ फौर वन जीरो नाइन ये पर वाट्सटप कर सकते हैं आरो यारो लिकर के जो आपके लिए पूरी तरह से फ्री है आपको सारी classes free दे जाएंगे तो यह थी एक छोटी सी जानकरी चैनल के बारे में जो आपको जानना जरूरी था आप चलिए काम की बाते कर लेते हैं यहाँ पे काम की बाते हैं क्यों उत्तर प्रदेश सरकार ने सरकारी नौकरियों में नियम में कोई बदलाव नहीं कर रही है ना प्रदेश के के सो परतातार और ट्यूटर पर फेस्बुक पर वाटसफैब्स Original हर यह सब्रातााई ह делает उसके बाद प्रियागा राज को सर्किट हाउस में सरकार की स्तितिक आस्प्षट की और कहा कि मुद्ण भी हिन विपच्च युवाओं को गुरा कर रहा है युवा विपच्च के बाकावे में ना आये सरकार भरतियों में किसी प्रकार का बदलाव नहीं करने जा रही है ना ही कोई को बदलाव कर रही है अगली जो खबर है काम की खबर है तीन माह में सुरू होंगे खाली पदों परभरती और श्यमामें न्योक्ति पत्र बहुत तेजी से काम अगर इस तरह से काम सरकार करती है तो हम जिस उमीद और जिस विस्वाकसा सरकार के साथ जुड़े थे जिस विस्वाकसा सरकार को इतने बड़े बहुमत से सरकार बनवायते हम सरकार के साथ हैं लेकिन अगर सरका ुआ का सबसे ज्यादा पियार करता है यहां की जंता सबसे ज्यादा ट्रस्ट करती उस पर दान-մंद्री को सिर्फ चंद युवहों के माद 9 से चंद युवह कंपरम परता sello dim की तैयारी करने वाले हम त्रेंडिंग मेंप 투 तफरी में सरकार ने जो फैसला किया यूओं को हित में रख करके फैसला किया चलिए देखतें क्या है इसमें जानकारिया बारतियों में लेट लटी पर सीम ने दिये तो चलिए हम आपको एक पर बता देते हैं सरकारी विभागों की भरतियों में लेट लती पर युवाओं की नराजगी को देखते हुए सरकार हरकत में आ गई है मुखमंद्री योगी आधित नाथर ने सभी विभागों ने रिक्त पदों पर तीन माह में भरती प्रक्टिया स में उत्तर प्रिदेंस के जो निकंवे निठल्ले अधिकारी हैं जो तीन साल से व्यारे तक killing अकर पा रहा हैं अगर सरकार इसे तरह सरकत में आई होती है और Şu ducks को को सस्पेंड की होती यह को सस्पेंड की ना तब वैवरा आज के तीन साल पहले पहुंच गया जारी रखिए सांथ हो जाएंगे सरकार भी सांथ हो जाएगी सरकारी विवाग में भरतियों को लटके रहने और पांच पर संविदा पन्युक्ति के प्रस्ताव के बिरोज में ब्रियस्पतवार को प्रदेश भर में बेरोजगार युओं ने जबर्दस्त बिरोज पुर्द सहित सभी आपर मुख सचूओं और प्रमुख सचूओं का एक सब्ता मेरिक पदों का बेवरा पूरा विप्रण उपलब्द कराने को काया, साथ ही भरती प्रक्रिया में तेजे से निर्देश दिये, देते हुए भरती प्रक्रिया पारदर्शिता के साथ और निस्पच धंग संचारित करने के निर्देश दिये गए हैं, यूग उत्तर प्रदेश लोग से वा आयोग का बड़ा फैसला हिंदी वा समाजी विज्ञान के 3287 पदों पर एल्टी गेट से चक की भरती का जारी रेजल्ट, ठीक है, पेज नमबर चार पर दिया गया, आप होँआप पढ़ सकते हैं, ठीक है, आगे बढ़ जाएं, समय से भरतियों के लिए खुद सक्री हुए मुख्यमंत्री, आयोगों भरती बोर्डों के संग किसको बैठक, योगी राज में तीन लाग भरतियां हुई, छी आसी अजार प्रक्रिया दीन है, ठीक है, कौन कौन से प्रक्रिया दीन और कल आपके यूपिट पलेसी का एक बड़ा रेजल्ट आया, कृसी प्रावदिक भरति का रेजल्ट जारी किया गया है, तो जो लोग इसमें रेजल्ट में रहे हों, अपना रेजल्ट जरूर देख लें, मुझे उमेद है का आपकी बात आज की वीडियो है, आपको पसं सब्सक्राइब करिए, कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो कैसे लगी, फिर हम लोग मिलते हैं कि से और वीडियो में तब तक लिए जाज़त दीजिए, जहन्त